खेल मंत्री के आश्वासन के बाद रेसलर्स ने खत्म किया धरना। 4 हफ्ते में जांच कमेटी देगी रिपोर्ट। जांच पूरी होने तक अध्यक्ष नहीं रहेंगे बृजभूषण। बीजेपी का मिशन कर्नाटक आज विजयपुरा से विजय संकल्प यात्रा को पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा दिखाएंगे हरी झंडी। दिल्ली में सीएम केजरीवाल और उपराज्यपाल की लड़ाई और तेज। एलजी ने मुख्यमंत्री की मुलाकात की अर्जी ठुकराई, सूत्रों के हवाले से मिली खबर। जम्मू के नरवाल में आतंकी हमला, 20 मिनट के अंदर हुए 2 जोरदार धमाके, 7 लोग जख्मी, मौके पर पहुंचा dog squad. Kerala high court की फटकार के बाद एक्शन में विजयन सरकार। पीएफआई के राज्य सचिव अब्दुल सत्तार और अन्य पदाधिकारियों की संपत्ति को जब्त करने का काम किया जा रहा। मधेपुरा में इंजीनियरिंग कॉलेज में सरस्वती पूजा पर रोक पर सियासत तेज। गिरिराज सिंह ने नीतीश सरकार पर साधा निशाना, पूछा क्या बिहार को बना दोगे पाकिस्तान। न्यूज नेशन पर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का एक्सक्लूसिव बयान, कहा सनातन धर्म को बदनाम करने की कोशिश, अंधविश्वास फैलाने की बात से किया इनकार। रेप और मर्डर के दोषी राम रहीम को फिर मिली पैरोल, 44 दिन के लिए जेल से बाहर आए। सिरसा में रहेगा पूर्व डेरा प्रमुख गुरमीत राम रहीम। बिहार के डंडा मारने वाली 2 लेडी कांस्टेबल कैमूर में बुजुर्ग टीचर पर बरसाई लाठियां, सोशल मीडिया पर वीडियो हुआ वायरल। एसपी ने की कार्रवाई, 3 महीने के लिए निलंबित। मौनी अमावस्या का महास्नान आज, संगम तट पर उमड़ा श्रद्धालुओं का सैलाब, 2 करोड़ से ज्यादा भक्तों ने संगम तट पर लगाई डुबकी।